आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi phone में ब्लैकलिस्ट सेटिंग्स के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किसी नंबर को आप कैसे ब्लॉक कर सकते हैं, किसी को कैसे अनब्लॉक करना है, ब्लैकलिस्ट सेटिंग्स कहाँ होती है, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन में सबसे पहले डायलर में जाना होगा, यानी कि डायलर को ओपन करना होगा। हमारे फ़ोन में गूगल डायलर दे रखा है, आपके फ़ोन में हो सकता है एम आई का डिफ़ॉल्ट डायलर होगा, तो जो डायलर है आप उसे ओपन कर लीजिए। अगर आपके पास कोई नया फ़ोन होगा तो सब फ़ोन में गूगल डायलर आता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं गूगल डायलर ओपन करने के बाद आपके नीचे कॉन्टैक्ट पर क्लिक करने के बाद सारे कॉन्टैक्ट की लिस्ट आ जाएगी। अब जैसे कि आपको जिसको यहाँ पर ब्लॉक करना होगा तो कॉन्टैक्ट पर आप क्लिक करिए, जिसे ब्लॉक करना है ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके ब्लॉक नंबर का ऑप्शन आ जाता है, तो ब्लॉक नंबर्स पर क्लिक करके ब्लॉक पर क्लिक कर दीजिए और नंबर आपका ब्लॉक हो जाएगा। तो इस तरह से तो आप नंबर को ब्लॉक कर सकते हैं। और यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक करके अनब्लॉक नंबर्स पर क्लिक करके इसे अनब्लॉक कर सकते हैं। और यहाँ पर इसका दूसरा तरीका है ब्लैकलिस्ट सेटिंग्स में जाकर, तो फिर से हम इसे ब्लॉक करते हैं। अब उसके बाद आप देख सकते हैं जब आप डायलर को ओपन करेंगे उसके बाद ऊपर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है और उसके बाद एक सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, सेटिंग्स पर क्लिक करिए और आपके सामने एक ऑप्शन आएगा ब्लॉक्ड नंबर्स, तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब उसके बाद यहाँ पर अगर आप अनआइडेंटिफाइड कॉलर्स की कॉल को ब्लॉक करना चाहते हैं तो यहाँ से इस ऑप्शन को ऑन करके कर सकते हैं। अब एक ऑप्शन आपको मिलता है ऐड नंबर, इस पर क्लिक करके नंबर को एंटर करके अगर आप यहाँ पर ब्लॉक पर क्लिक करेंगे तो नंबर ब्लॉक हो जाएगा और जो नंबर आप ब्लॉक करेंगे वह यहाँ पर आपका लिस्ट में आ जाएगा। इस टाइप से जो नंबर आप ब्लॉक करेंगे यहाँ पर आ चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और यहाँ से नंबर अनब्लॉक कर सकते हैं आप, जैसे कि जिस नंबर को आपको अनब्लॉक करना होगा उसके सामने ये वाला ऑप्शन आपको मिलेगा कट करने का, इस पर क्लिक करके अनब्लॉक पर क्लिक कर दीजिए और कॉन्टैक्ट अनब्लॉक हो जाएगा। तो जो नंबर आप ब्लॉक करेंगे यहाँ पर आपको शो हो जाएगा, यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी। और इस तरह से आप अपने Redmi phone में ब्लैकलिस्ट सेटिंग्स कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।